हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है केशिकत्व एवं श्यानता। ये पृष्ठ तनाव का ही अगला पार्ट है। उस वाले में मैंने केवल पृष्ठ तनाव के बारे में बताया था। आज हम जानेंगे कि केशिकत्व क्या है और श्यानता क्या है। तो सबसे पहले क्या है केशिकत्व। देखिए, हाँ, एक चीज़ और, जितना चैप्टर हो रहा है मैं उसका प्रश्न भी कराऊंगा, ठीक है। तो आते हैं पहले केशिकत्व। के, केशिकत्व कहता है केश नली में द्रव के ऊपर चढ़ना या नीचे उतरना कहलाता क्या है, केशिकत्व। इस क्रिया को हम लोग कहते हैं केशिकत्व। अब सबसे बड़ी से केश नली क्या होती है, एक पहले सवाल आती है। केश नली का मतलब कांच की एक ऐसी नली, कांच की एक ऐसी नली जिसमें एक सुराख हो, यानी एक छिद्र हो, बिल्कुल एक अंदर एक ऐसी सुराख हो जो बिल्कुल वो सुराख एक बाल के बराबर हो। केश माने बाल होता है, उससे बना केश नली, यानी बहुत पतला उसमें छेद हो, उसको हम लोग कहते हैं केश नली। जब केश नली को हम पानी में डालते हैं तो पानी चढ़ जाता है ऊपर, या अगर पारे में डालते हैं तो पारा क्या होता है, अपने तल से नीचे चला आता है। अगर हम केश नली को रंगीन पानी डाल दें और उसको डुबोए पानी में, तो केश नली में सतह से ऊपर चढ़ जाता है जल, या पारे में डालें तो सतह से नीचे उतर जाता है पारा। तो ये जो क्रिया कहलाती है इसको कहते हैं केशिकत्व। इस घटना को हम लोग कहते हैं केशिकत्व की क्रिया। अब ये केशिकत्व की क्रिया होती क्यों है, इसका मेन कारण क्या है, पृष्ठ तनाव के कारण। यह पृष्ठ तनाव के कारण ही होता है। और पृष्ठ तनाव उत्पन्न क्यों होता है, तो वो है ससंजक बल के कारण, यानी ससंजक बल के कारण उत्पन्न पृष्ठ तनाव के कारण केशिकत्व की घटना होती है, यह क्रिया होती है। अब केश नली में द्रव ऊपर या नीचे कितना चढ़ेगा और किस बात पर निर्भर करता है, उसके कुछ यहाँ पे बातें हैं। केश नली में अगर कोई जल कितना ऊंचाई पे चलेगा, उसके लिए एक फार्मूला है, सूत्र है, two T cos theta by R D G. इसमें टी जो होता है उसको कहते हैं पृष्ठ तनाव, surface tension, और कॉस थीटा जो होता है किसी द्रव के, इसमें मैंने बताया था कि उसको स्पर्श कोण होता है। ये कॉस थीटा क्या होता है, ये स्पर्श कोण होता है, ये थीटा। या अगर इसको अगर ये, ये, ये जल हो गया, ये हो गया एक, या कभी पारा हो गया तो ये ऐसे हो जाएगा, तो इसके द्वारा ये बना हुआ ये वाला कोण, ये कहलाता है स्पर्श कोण होता है। इसमें पिछले वाले video में इसके बारे में बताया था कुछ। तो ये होगा टी होगा पृष्ठ तनाव और कॉस थीटा का स्पर्श कोण होगा। आर जो होगा ये केश नली का की त्रिज्या होगी, जो केश नली होगी, जैसे ये है एक मान लें लोहे की वो है, इसे इसमें छिद्र जो होगा उसका अंदर का त्रिज्या होगा। डी जो होगा वो जो द्रव है या जल है, पारा है, शहद है, किसमें उसको डुबोया गया उसका घनत्व है डी, और स्मॉल जी होगा वो है गुरुत्वीय त्वरण है।
इसको मिला के अब ये किस पर निर्भर करता है, तो इसी के ऊपर निर्भर करेगा कि कोई द्रव या जल या पारा या, या शहद या स्प्रिट या अल्कोहल कितनी ऊंचाई तक उस केशिकात्व में चढ़ेगा। उसके लिए कुछ नियम है। सबसे पहला, निर्भर करता है केशिकात्व की त्रिज्या पर। त्रिज्या जितना कम होगा द्रव यानी जल उतना ही ऊपर चढ़ेगा, और त्रिज्या जितनी कम होगी यानी नली की सुराख मोटी होगी तो जल उतना ही कम से कम चढ़ेगा वो द्रव। यानी केशिकात्व की त्रिज्या जितनी कम होगी वो द्रव उतना ही ऊपर चढ़ेगा। तो पहला है त्रिज्या पर। दूसरा है घनत्व। घनत्व बढ़ना, जितना घनत्व बढ़ेगा, जितना घनत्व बढ़ेगा ये वाला, उतना ही ऊंचाई कम होगी, उतना ही कम ऊंचाई तक वो द्रव ऊपर चढ़ेगा। जैसे पारा, पारा क्या बहुत ज़्यादा घनत्व नीचे आ जाएगा, वो चला आता है। दूसरा गुरुत्वीय त्वरण, गुरुत्वीय त्वरण के बढ़ने पर ऊंचाई घट जाएगी, यानी जल उतना ही कम ऊंचाई पर चढ़ेगा। ठीक है, यानी अगर आप ध्रुवों पे जाएंगे तो जल कम चढ़ेगा, जबकि भूमध्य रेखा पे जाएंगे तो ज़्यादा चढ़ेगा, और वो अंतर बहुत कम आता है, लेकिन ये होगा। अगर इसको हम लेके चले जाएं पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से, इस पूरे इंस्ट्रूमेंट को उठा के हम पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से लेकर बाहर हम हम चले जाएं जहाँ जी बराबर जीरो हो जाए, स्मॉल जी, तो जल क्या करेगा, एक सिरे से चढ़ेगा और दूसरे सिरे से बाहर निकल जाएगा। ये होगा पृष्ठ तनाव के कारण। ठीक, यानी त्रिज्या, घनत्व और गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है कि किसी भी केश नली के अंदर वो द्रव कितनी ऊंचाई पर चढ़ेगा। इसके उदाहरण भी हैं कुछ जो परीक्षा में सीधे सीधे आते हैं, जैसे लैंप के बत्ती में तेल का ऊपर चढ़ना केशिकात्व के कारण होता है। और मैंने बताया कि केशिकात्व की घटना उत्पन्न क्यों होती है, पृष्ठ तनाव के कारण। और पृष्ठ तनाव उत्पन्न क्यों होता है, ससंजक बल के बारे में जो मैंने पिछले बार बताया था, कोहसे फोर्स। तौलिए का एक सिरा अगर जल में डूबा हुआ है तो जल क्या करता है, तौलिए के ऊपरी भाग पे चढ़ आता है। अगर आप कोई पल्लू है, पानी में थोड़ा सा गया तो पूरा भीग जाता है वो अगर है तो। दूसरा है पौधे में जल का चढ़ना। अगर पौधा है, गमले में है, ज़मीन में है, ज़मीन में पानी डाले लेकिन ऊपर तक चढ़ जाता है पानी। क्यों? क्योंकि जाइलम में क्या होती है, छोटी छोटी केश हलियाँ होती हैं और जाइलम के सहारे क्या होता है, जल ऊपर चढ़ जाता है। और वो अपने साथ साथ जब जल चढ़ता है तो अपने साथ साथ खनिज को भी घोल कर ऊपर पहुंचा लेता है। इसलिए जाइलम एक संवहनीय ऊतक भी है। ठीक है, और यह जल एवं खनिज का परिवहन करता है पौधों में। तो पौधों में जो पहुंचता है जल वो केशिकात्व घटना के कारण होता है, और वो पहुंचता है किससे, वो जाइलम नामक ऊतक से पहुंचता है।
वर्षा के बाद खेतों की जुताई। अक्सर जब बारिश होता है तो किसान करते क्या हैं कि खेत को जोत देते हैं, कोड़ देते हैं। इससे क्या होता है कि ज़मीन के अंदर जो छिद्रों से पानी अंदर गया हुआ है, सुराख बना है, उस वो टूट जाए, जिससे कि जल पुनः वापस बाहर ना आए वाष्प होकर, जिससे मिट्टी के अंदर नमी बनी रहे। उसके बाद आता है दीवारों पर सीढ़ का चढ़ना। अक्सर क्या होता है, बरसात के दिनों में हम लोग देखते हैं कि दीवार पर सीढ़ ऊपर ज़मीन से ऊपर चढ़ता है। दीवारों पे क्या होते हैं, जो हम लोग के ईंट होते हैं वो बने होते हैं टेराकोटा, और उनमें महीन महीन होती है छिद्र, उनमें बन जाती हैं केश हलियाँ, और वो केश नलियाँ जो होती हैं जल को लेकर ऊपर चढ़ा देती हैं। जब जल ऊपर चढ़ता है तो उसके साथ साथ खनिज भी ऊपर चढ़ जाता है और जाकर ईंट में शोरा पकड़ लेता है और जिससे सीढ़ आता है। ये घटना है केशिकत्व के कारण। ठीक है, इसके और भी उदाहरण हैं, लेकिन ये सारी घटनाएं इसी के कारण होती हैं। अब आता है, शब्द आता है, हम लोग आगे चलेंगे श्यानता के बारे में, viscosity. ये था कैपिलरी, ये था viscosity. अब आते हैं viscosity के जानने से पहले एक शब्द है तरल। तरल को हम लोग समझ लेते हैं। जो पदार्थ बहते हैं तरल कहलाते हैं, यानी बहने वाले जो होते हैं पदार्थ एक जगह से दूसरे स्थान पर जिनका आकार निश्चित नहीं होता है वे कहलाते हैं तरल। ऐसे द्रव्य जिनके आकार निश्चित नहीं होते हैं वो कहलाते हैं तरल, जो बहते हैं। ये दो टाइप के होते हैं, एक द्रव और एक गैस। अब द्रव में जल है, स्पिरिट है, अल्कोहल है, पारा है, शहद है, जो भी चीज़ें हैं ये द्रव हैं। और गैसें में समस्त गैसें, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सब, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब गैसें हैं, ये बहने वाली हैं, जो बहती हैं। अगला आता है, अब आता है श्यानता, viscosity. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जानिए, परिभाषा जान लीजिए इसका। तरल का वह गुण जो अपने विभिन्न परतों के बीच लगने वाले घर्षण बल जो अपने अपेक्षित गति का विरोध करते हैं, इस बल को ही हम लोग क्या कहते हैं, या इस प्रतिरोध को ही हम लोग कहते क्या हैं, श्यानता कहते हैं। अब श्यानता का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है कोई पदार्थ कितना गाढ़ा है। जो पदार्थ जितना गाढ़ा होगा उसकी श्यानता उतना ही ज़्यादा होगी, और जो पदार्थ जितना हल्का होगा उसकी श्यानता उतना ही कम होगी। अब आया है बात परतों के बीच। देखिए, जितने भी तरल होते हैं इनकी परतें होती हैं, क्योंकि आप ऊपर बढ़ते हैं तो इनका दाब घटता है और नीचे आते हैं तो दाब बढ़ता है। जैसे किसी द्रव में, कोई द्रव है, मान लीजिए ड्रम में रखा हुआ है, ऐसे अब मान लें, और इस ड्रम में यहाँ पर दाब ज़्यादा होगा, उससे कम, उससे कम, उससे कम, तो इनमें विभिन्न परतें बन जाती हैं। और जब ये परतें बन जाती हैं तो इनमें काम करता है घर्षण बल, क्योंकि इनमें लगता कौन है, ससंजक बल। ससंजक बल के कारण ही श्यानता की घटना होती है। अब इन परतों को हिलाने के लिए लगाना पड़ता है बल।
और जब ये हिल जाते हैं द्रव तो फिर कुछ देर बाद ठहर जाते हैं, क्योंकि इनके विभिन्न परतों में घर्षण भी लगता है। इसी को हम लोग कहते हैं श्यानता। अब ये जो घर्षण होता है, घर्षण बल, उसको हम लोग कहते हैं श्यानता बल कहते हैं, जो द्रव के प्रवाह के विपरीत करता है कार्य, यानी द्रव अगर इधर से इधर बह रहा है तो वो इधर लगा, क्योंकि घर्षण ही बल है, और घर्षण क्या होता है, विपरीत बल है। ये द्रवों के परतों के मध्य घर्षण बल होता है, यह तरल के श्यानता पर निर्भर करता है। अर्थात जो द्रव प्रवाह है उसके ठीक विपरीत करता है कार्य श्यानता बल, जिसको हम लोग घर्षण भी कहे हैं, परतों के, के बीच। और यह पदार्थ की श्यानता पर निर्भर करता है, यानी जो पदार्थ जितना ज़्यादा श्यान होगा उसमें घर्षण उतना ही ज़्यादा होगी और वो उतना जल्दी ठहर जाएगा और उसको हिलाने के लिए उतना ही ताकत लगाना पड़ेगा। और जो तरल जितना कम होगा श्यान, उसमें घर्षण उतना ही कम होगा। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए कि अब यही एक कारण है कि सबसे चीज़ है कि श्यान की बात आती है तो देखिए क्या होता है, पानी में दौड़ना टेढ़ा काम है, लेकिन हवा में आसान है, क्योंकि हवा की श्यानता कम है जबकि पानी की श्यानता अधिक होती है, इसीलिए घर्षण बल क्या होता है, बढ़ जाता है। इसीलिए जो तरल है उसकी श्यानता पे वो श्यानता बल निर्भर करता है। अब जानिए श्यानता निर्भर किस पर करता है। सबसे पहला है ताप पर। अगर ताप बढ़ता है तो अणु दूर दूर हटते हैं, ठीक है, और हटने के कारण वो थोड़े हल्के हो जाते हैं, जिसके कारण श्यान बल घट जाता है और इसकी श्यानता भी घट जाती है और वो आसानी से बहता है। ठीक है, लेकिन गैसों में उल्टा होता है, ताप बढ़ने पर श्यानता बढ़ जाती है, जबकि द्रवों में क्या होता है उल्टा, कि ताप बढ़ने पर श्यानता घट जाती है। ठीक है, इसीलिए हम गर्म पानी से कपड़ा धोते हैं कि पृष्ठ तनाव घट जाए और उसकी श्यानता भी घट जाए, जिससे मैल आसानी से साफ हो जाए। ठीक है, अभी हम जानते हैं इसके बारे में। द्रव का गाढ़ापन, द्रव जो द्रव जितना गाढ़ा होगा उसकी श्यानता उतना ही ज़्यादा होगी और उसमें श्यान बल उतना ही ज़्यादा विभिन्न परतों के बीच काम करेगा और उसकी श्यानता उतना ही ज़्यादा होगी। अब जैसे मान लीजिए स्पिरिट है या पेट्रोल, वो श्यान कम है लेकिन वो हिल जाएगा आसानी से क्योंकि वो गाढ़ा नहीं है। लेकिन वही शहद है या चीनी का सीरा है, वो गाढ़ा है, उसको हिलाना टेढ़ा काम है, वो तुरंत ठहर भी जाएगा, तो उसकी श्यानता क्या होती है, ज़्यादा होती है। श्यानता का मतलब गाढ़ापन। अब द्रव का गैस के अपेक्ष देर से ठहरना, बिल्कुल है, द्रव जो होते हैं वो ठहरते देर से हैं या उनको गति देना भी टेढ़ा काम है, लेकिन गैस तुरंत बहते हैं। ज़रा सा भी अगर आप हवा कुछ भी चलाएंगे तो बह जाते हैं। क्यों? क्योंकि द्रवों की श्यानता ज़्यादा होती है और गैसों की कम होती है। वायु में गति जल की अपेक्षा आसान होती है, बिल्कुल बात है, वायु में दौड़ना आसान है लेकिन जल में दौड़ना मुश्किल क्यों है? क्यों? क्योंकि वायु की श्यानता जो होती है जल से एक बटा सौ गुना कम होती है। यानी अगर जल की श्यानता अगर सौ हो तो वायु की एक होगी, ठीक है, सौ गुना अधिक होता है। श्यानता बढ़ने का मतलब गाढ़ापन बढ़ना और उसमें घर्षण बल भी बढ़ेगा। अब आता है शब्द आदर्श द्रव। देखिए इससे भी सवाल आए हुए हैं कि आदर्श द्रव क्या होता है, उसको जान लीजिए। आदर्श द्रव, इसकी श्यानता क्या होती है, शून्य होती है, और यह संपीड्यता क्या होती है, शून्य। यानी आदर्श द्रव की viscosity जीरो होती है, यानी ये बहेगा ही लगातार। और जबकि संपीड्यता का अर्थ है कंप्रेसिबल, यानी दबने लायक, वो शून्य होती है। क्यों? क्योंकि जब कोई द्रव जब दबेगा तो उसका घनत्व बढ़ जाएगा और आयतन घट जाएगा। इस तरह से इसकी श्यानता भी क्या होगी, चेंज हो जाएगी, क्योंकि दबने से घनत्व बढ़ने के कारण वो गाढ़ा हो जाएगा। तो ये पहली शर्त कि वो पदार्थ या वो तरल दबना नहीं चाहिए, ठीक है। तो अमूमन जो होता है इस तरह का कोई भी पदार्थ मिलता नहीं है जिसकी श्यानता शून्य हो, लेकिन गैस जो होते हैं लगभग श्यानता सबसे कम वाले पदार्थ हैं। और द्रवों में कुछ ऐसे लिक्विड आते हैं जो लुब्रिकेंट की तरह होते हैं इस्तेमाल, उनके श्यानता बहुत कम होती है। नट उट खोलने के लिए उस तरह की चीज़ें आती हैं जो अंदर तक पहुंच जाते हैं, रस्ट छोड़ने वाले जो होते हैं। तो ये जाने के आदर्श द्रव की श्यानता शून्य होती है और संपीड्यता यानी दबने कंप्रेसिबल जिसको कहेंगे वो शून्य होती है। अब देखिए ताप का जो बात मैंने बताया था कि यही कारण है कि शीत में पुर्जा जम जम जाते हैं, शीत के दिनों में कल पुर्जे जम जाते हैं ठंडे के कारण, क्योंकि उसमें जो द्रव होता है वो जम जाता है, क्योंकि वह स्नेहक की श्यानता बढ़ जाती है। यही कारण है कि ठंडे के दिनों में बाइक जल्दी स्टार्ट नहीं होता। एक तो वो ठंडा होता है और ठंडेपन के कारण उसके अंदर जो मोबिल होता है उसकी श्यानता क्या होती है, बढ़ी हुई होती है। तब उसको हम लगातार चलाते हैं और वो इंजन थोड़ा गर्म हो जाता है, तो गर्म होकर उसकी श्यानता क्या होती है, घट जाती है और इंजन आसानी से स्टार्ट होता है। यही कारण है कि ठंड के दिनों में ग्रीस व्रीस ये या तेल चीज़ें जमती हैं तो उनको गर्म करके उनको ढीला करते हैं और कुछ देर बाद जब गाड़ी चलती है तो उसके सारे पार्ट्स गर्म होते हैं, तब वो और फ्लो के साथ चलता है और उसकी आवाज़ घट जाती है। यही कारण है कि गर्म करने पे क्या होते हैं, श्यानता घटती है, जिससे गाड़ियों से आवाज़ कम आती है। इसके उदाहरण था। अगला आता है श्या-, श्यानता गुणांक। देखिए इससे भी क्वेश्चन आता है, मात्रक आता है इसका। वह सर वह स्पर्शी बल यानी वह द्रवों के बीच लगने वाला स्पर्शी बल जो दो समानांतर परतों के बीच आपेक्षिक वेग पैदा करने के लिए आवश्यक हो। जैसे पानी ठहरा है, अब पानी में गति पैदा करने के लिए विभिन्न परतों के बीच गति, देखिए पानी को जब आप घुमाएंगे तो सबसे अधिक गति होगी ऊपर, उससे कम, उससे कम, सबसे कम तली में होगी बाल्टी में। तो यानी हर परतों में गति भिन्न भिन्न होती है। वजह यह है कि दाब भी भिन्न भिन्न होता है तो घर्षण भी भिन्न भिन्न होता है। इसी को हम लोग कहते हैं श्यानता। तो वो उसको गति देने के लिए जो बल इस्तेमाल होता है उसी को हम लोग कहते हैं श्यानता गुणांक।
यानी वह न्यूनतम बल जो विभिन्न परतों के बीच गति पैदा कर दे, उसी को हम लोग, या वेग पैदा कर दे, उसको हम लोग कहते हैं श्यानता गुणांक। श्यानता गुणांक का मात्रक जो होता है न्यूटन सेकेंड प्रति मीटर स्क्वायर होता है। या एक और इसका होता है व्यापक जो है मात्रक, उसको कहते हैं पॉइज कहते हैं। एक साइंटिस्ट थे पॉइजली, उन्हीं के नाम पे यह है पॉइज। अब एक न्यूटन सेकेंड प्रति मीटर स्क्वायर बराबर दस पॉइज होता है। तो ये और मात्रक जो कहेंगे एसआई, वो होता है न्यूटन सेकेंड प्रति मीटर स्क्वायर ही है इसका। तो मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप ये बातें बताई हैं केशिकत्व श्यानता के बारे में। इसी से ही आपके परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं, इससे बाहर एक दिवसीय परीक्षाओं में सवाल नहीं आते हैं। अगर आप RRB group D, SSC, MTS या एक दिवसीय जितनी भी परीक्षाएं हो रही हैं, अगर आप उसकी तैयारी करते हैं तो ये चैप्टर आपका तैयार होना चाहिए। इससे हर तरह के परीक्षाओं में सवाल आते हैं। यह सामान्य विज्ञान है, सामान्य अध्ययन के तहत ये आपको आना चाहिए, उसी तरह जैसे इतिहास और भूगोल है। और मैं इनके क्वेश्चन भी कराऊंगा आगे, और आगे भी भूगोल और इतिहास बहुत से सब्जेक्ट हैं जो मैं पढ़ाऊंगा, उसके लिए आप चिंता ना करें, लेकिन धीरे धीरे सब कुछ खत्म हो जाएगा। ये video आपको कैसा लगा है आप कमेंट में बताइएगा, और अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो इसे करिएगा लाइक, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो करिएगा सब्सक्राइब, और अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले लें, और पढ़ने वाले लोगों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो हम लोग मिलते हैं अगले एक video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।